हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल competition community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप सबों की पढ़ाई? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आप सबों की पढ़ाई भी बहुत अच्छी खासी चल रही होगी। और साथ ही साथ हम आपसे ये भी आशा करते हैं कि आप सब लोग इसके पहले के हम सबों के वीडियोस को ज़रूर से देखते आ रहे होंगे। इंग्लिश के सेक्शन में बात करते हैं तो हम आपसे आशा करते हैं कि आप इसके पहले के वोकैब पार्ट वन और पार्ट टू को ज़रूर से देख चुके होंगे। तो आज हम लोग वोकैब के थर्ड पार्ट में क्या-क्या सीखने जा रहे हैं, आइए सबसे पहले हम लोग इसकी चर्चा करते हैं। तो वोकैब के थर्ड पार्ट में आज हम लोग synonyms antonyms से आगे निकलते हैं और आज हम लोग सीखने का प्रयास करेंगे idioms and O W S. Idioms मुहावरे, O W S one word substitution अर्थात अनेक शब्दों के बदले एक शब्द। तो आज के इस क्लास में हम लोग इनको सीखने समझने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ हम आपसे ये भी आशा करते हैं कि आप सब लोग इसके पहले के हम सबों के दिए गए प्रैक्टिस सेट को ज़रूर से सॉल्व किए होंगे और जब आप प्रैक्टिस सेट को लगातार सॉल्व करते आ रहे होंगे तो अब तक आपके जो स्पीड और एक्यूरेसी है पहले के कंपैरिजन में बहुत इम्प्रूव कर चुका होगा। ठीक है, तो आइए बिना किसी डिले के हम लोग यहाँ पे चलते हैं अपने वोकैब के थर्ड पार्ट में। चलते हैं यहाँ से हम लोग देखते हैं क्या कुछ हम लोगों को सीखना है आज के इस क्लास में। तो आज के इस क्लास के शुरुआत हम लोग सबसे पहले करेंगे idioms के साथ। किसके साथ? idioms के साथ। अब ईडियम क्या होता है भाई, इसकी चर्चा हम आपको करते चलें। देखिए, idioms में और फ्रेजल वर्ब में आप में से बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है, सर दोनों में क्या डिफरेंस है, इसको हम लोग थोड़ा समझते चलें। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, हम एक एग्जाम्पल लेते हैं छोटा सा। देखिए हमारा एग्जाम्पल क्या है, तो जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कॉल का। कॉल का मीनिंग क्या होता है? बुलाना। और कॉल क्या है भाई, तो कॉल है वर्ब। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, कॉल के साथ यदि हम इन का यूज़ करें, कॉल के साथ यदि हम एट का यूज़ करें, कॉल के साथ यदि हम फॉर का यूज़ करें, ठीक है, इसमें देखिए जो कॉल है ये क्या है, वर्ब है। इसमें चेंज क्या कर रहा है, ये सिर्फ प्रीपोजिशन इसके साथ चेंज कर रहा है। बात समझ में आ रही है। और इन सब में कहीं ना कहीं कॉल का सेंस जो होता है वो छुपा होता है। बात समझ में आ रही है। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको एक ईडियम गिवन है। इसमें देखिए, इसमें भी ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, ठीक है, एक से ज़्यादा शब्द यहाँ भी दिए हुए होते हैं। अब इसमें देखिए, अप का मीनिंग क्या होता है, ऊपर। इन का मीनिंग क्या होता है, किसी सीमा रेखा के अंदर, बंद घिरी आकृति के अंदर, ठीक है। या टाइम के रेफरेंस में बात करें तो इन का मीनिंग होता है के बाद। जैसे इन अ वीक मतलब एक सप्ताह के बाद। एक सप्ताह के पहले वाला सेंस यूज करना हो तो हम लोग यूज करते हैं विद इन अ वीक। बात समझ में आ रही है।
आर्म का मतलब क्या होता है? बाह, भुजा, ठीक है। अब देखिए इसमें अप इन द आर्म, इन तीनों ही वर्ड्स में से किसी भी वर्ड का या इन तीनों को मिलाकर भी जो मीनिंग निकल सकता है, निकाला जा सकता है, उसमें से कोई भी इनका मीनिंग नहीं होगा, उसमें से कोई भी इसका आंसर नहीं होगा। ये बेसिक डिफरेंस है फ्रेजल वर्ब में और यही बेसिक डिफरेंस है idioms एंड फ्रेजेस में। बात समझ में आ रही है? अब यहाँ से हम लोग आगे निकलें और अब हम लोग सीखने समझने का प्रयास करें कि अपने SSC बोर्ड के द्वारा पूछे जाने वाले कई एग्जाम्स में किस किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो SSC बोर्ड के द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले एग्जाम कौन कौन से हैं भाई? तो अभी हम सबों के सामने एग्जाम है CGL और CHSL। तो चाहे CGL हो, CHSL हो, इनका टीयर वन हो या CGL का टीयर टू हो, Stenographer का एग्जाम हो, CPO का एग्जाम हो, ठीक है, एमटीएस का एग्जाम हो या और कोई भी एग्जाम हो, ठीक है, इन सब में SSC बोर्ड के द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले किसी भी एग्जाम में, चाहे वो टीयर वन का पेपर हो, टीयर टू का पेपर हो, यदि idioms एंड फ्रेजेस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ दो टाइप के पूछे जाते हैं। दो प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। अब दोनों कौन-कौन सा टाइप है, आइए इसकी भी चर्चा हम लोग थोड़ा सा आपके साथ करते चले। पहला पैटर्न, बोर्ड को हम क्लीन कर लें। पहला पैटर्न क्या है भाई? तो इस तरीके से आप देखेंगे कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स आपको गिवन रहेगा। पहला फॉर्मेट है ग्रुप ऑफ वर्ड्स आपको गिवन रहेगा और इसका मीनिंग आपको बताना रहता है, ठीक है। सिंपल सी बात है कि ये ईडियम आपको गिवन है और इसका जो मीनिंग होता है उसको आपको याद करना होगा, किसी भी प्रकार से किसी चीज़ से रिलेट करके, रट्टा मार के, किसी से सुन के, लिखते पढ़ते, प्रैक्टिस करते, कहीं से भी किसी न किसी प्रकार से इसका मीनिंग आपके माइंड में होना चाहिए, तभी आप इस पैटर्न के क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं, ठीक है। ये पहले पैटर्न की बात हो गई। दूसरा पैटर्न कैसे दिखाई पड़ता है, दूसरा कौन सा वो पैटर्न है ईडियम का जो हम लोगों के एग्जाम में हम सबों को देखने को मिलता है। दूसरा फॉर्मेट है इसका, आपको एक सेंटेंस गिवन होता है। क्या गिवन होता है? तो आपको एक सेंटेंस गिवन होता है और उस सेंटेंस में कहीं ना कहीं ईडियम का यूज किया गया होता है, ठीक है। तो जो सेंटेंस गिवन होता है वो छोटा सा सेंटेंस होता है, उसमें जो वर्ड गिवन होते हैं काफ़ी इजी वर्ड गिवन होते हैं और उसी में आप देखेंगे कि इसी प्रकार से कुछ ग्रुप ऑफ वर्ड्स होंगे जिसका मीनिंग आपको नहीं आता है, ठीक है। तो या तो उसको अंडरलाइन करके दिया गया होगा या उसको बोल्ड करके दिया गया होगा, मतलब कहीं ना कहीं वो आइडेंटिफाई हो जाता है। कई बार तो यूँ ही छोड़ दिया जाता है, ठीक है। और फिर उसके लिए आपको इस तरीके से ऑप्शन गिवन होते हैं और उस सेंटेंस में यदि आपको इस group of word that is इस ईडियम का मीनिंग नहीं आता था, लेकिन यदि आप इंग्लिश में थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं, सीख लेते हैं, अंडरस्टैंडिंग आपकी थोड़ी बहुत भी अच्छी है, तो आप उस सेंटेंस में वो जो गिवन सेंटेंस होता है उस सेंटेंस का मीनिंग आप निकाल लेते हैं।
और जो भी मीनिंग आप निकाल पाते हैं, ड्रॉ कर पाते हैं, उसी के आधार पे इस idioms एंड फ्रेजेस का मीनिंग आप वहाँ पे आंसर के रूप में लिख पाते हैं। बात समझ में आई? तो इस तरीके से हम लोगों ने अब तक इस बात पे चर्चा की कि idioms के क्वेश्चन किन किन तरीके से आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब आइए यहाँ से हम बात करें कि आप idioms एंड फ्रेजेस को कैसे याद रख सकते हैं। ठीक है, देखिए जैसा कि अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया कि इसमें जितने भी वर्ड यूज़ किए गए होते हैं इनमें से किसी भी वर्ड का रिलेशन इसके आंसर से नहीं होता है। ठीक है, तो अब इसको याद करने का, सीखने का, समझने का कौन सा तरीका है? पहला तरीका, रट्टा मार लो। यदि आपको कुछ समझ में नहीं आता, आप कहीं कोई दिमाग यूज नहीं कर सकते, तो एक काम कर सकते हैं, आप इसको रट्टा मार लीजिए। दूसरा तरीका, आप यदि थोड़े समझदार व्यक्ति हैं, थोड़े स्मार्ट पर्सन हैं, तो आप क्या करेंगे, इसको कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ से रिलेट करने का प्रयास कीजिए। जो भी आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट हो, ये पूरे वोकैब के सेशन पे लागू होता है। वोकैब के सभी वर्ड्स को, सभी सेक्शंस को इम्प्रूव करने का द बेस्ट वे है कि आप वोकैब के गिवन किसी भी वोकैब के पार्ट को आप अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट से इसको टैली करवाइए, मैच कीजिए, उसके साथ अटैच कीजिए। ठीक है, इस तरीके से आप लंबे समय तक बिना किसी भी वर्ड को, बिना वोकैब के किसी भी सेक्शन को बिना रट्टा मारे लंबे समय तक याद रख सकते हैं। एक और भी तरीका है, थोड़ा सा और स्मार्ट बनिए। और कैसे स्मार्ट बनेंगे भाई? तो आप इनको डे टू डे लाइफ से रिलेट करने का प्रयास कीजिए। आप इनको डे टू डे लाइफ से रिलेट करने का प्रयास कीजिए। कैसे डे टू डे लाइफ से रिलेट करने का प्रयास करेंगे हम, इसका एग्जाम्पल हम आपको यहीं पे देते हैं। और आज के क्लास में ही idioms के जो दो टाइप के क्वेश्चन आपके SSC exam में देखने को मिलते हैं, दोनों ही टाइप्स के क्वेश्चन को हम लोग आज के अपने इस वीडियो सेशन में सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरुआत यहीं से करते हैं। ये देखिए, अप का मतलब क्या होता है, ऊपर, इनको हम भूल गए। आर्म का मतलब क्या होता है, बाह, भुजा, आप हाथ समझ लीजिए। अब कल्पना कीजिए कि किसी भी दो व्यक्ति में थोड़ा सा बात बाती हो रही हो, टेंशन हो गया हो, झगड़ा हो रहा हो, और किसी एक व्यक्ति को दूसरे पे गुस्सा थोड़ा ज़्यादा ही आ जाए, तो वो क्या करेगा, उसको मारने पीटने के लिए हाथ उठा लेता है। ठीक है, अब किसी एक व्यक्ति के द्वारा किसी दूसरे के ऊपर हाथ उठाने का मीनिंग क्या है भाई, कि या तो वो उसको पीटने जा रहा है, या जो पहला व्यक्ति है जिसने हाथ उठाया है वो काफ़ी गुस्से में है। अब इन दोनों में से किसी से रिलेटेड आप ऑप्शन को ढूंढिए और जो आपका ऑप्शन मिलेगा, टैली करेगा, वो होगा आपका आंसर। चलिए चलते हैं हम लोग ऑप्शन की तरफ। Throw up arm in joy मतलब खुशी में हाथ को ऊपर की तरफ उठाना, फेंकना।
ठीक है, खुश हो गए तो हाथ को ऊपर उठाइए। Divide into armed groups, मतलब जो आर्म्ड ग्रुप्स होते हैं, सेना की जो टुकड़ी होती है उसको अलग-अलग बांटना। ठीक है, गिव अप, गिव अप का मीनिंग क्या होता है? त्याग देना, छोड़ देना। गिव अप फाइटिंग मतलब जो लड़ाई आपकी हो रही थी आप उसको छोड़ दीजिए, बंद कर दीजिए। एंड सरेंडर, और हार मान लीजिए, आत्मसमर्पण कर दीजिए, भाई हम हार गए, हम हारने वाले हो गए और तुम विजेता हो गए। अगला है एंग्री अबाउट समथिंग, किसी चीज़ के बारे में गुस्सा होना, क्रोधित होना। अब जरा देखिए, इसका जो दो सेंस हमने इन्फर किया था, निकाला था, अनुमान लगाया था, उसमें से एक यहाँ टैली कर गया, जो टैली कर गया ये हो गया हमारा आंसर। बात समझ में आ रही है। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं हम लोग idioms के अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पे देखिए stir up a hornet's nest, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, नेस्ट का मीनिंग हम सब लोग जानते हैं। नेस्ट का मीनिंग क्या होता है भाई? घोंसला। अब ये देखिए स्टीर अप, स्टीर अप क्या होता है? किसी चीज़ को आंदोलित कर देना, एक्साइटेड कर देना। स्टीर का मतलब होता है चलाना, हिलाना, मिलाना। जैसे मान लीजिए आप शरबत बनाने जा रहे हैं, गर्मी का दिन आ ही गया है, ठीक है, तो गर्मी का मौसम है और आपको शरबत बनाना है। हम सब लोग क्या करते हैं, पानी ले लिए, उसमें थोड़ा चीनी डाल दीजिए जितना आपको अच्छा लगता हो, और थोड़ा सा और कोई भी शरबत उसमें डाल दिए, ठीक है। फिर क्या करते हैं, चम्मच से या किसी और भी बर्तन से उसको लेके ऐसे ऐसे हम लोग मिलाते हैं। बात समझ में आ रही है? मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको स्टीर कर रहे हैं, चला रहे हैं, हिला रहे हैं, मिला रहे हैं। बात समझ में आ रही है? अब जरा ध्यान दीजिए, स्टीर अप आंदोलित करना, एक्साइटेड करना, किसको? अब ये हॉर्नेट क्या होता है ये आपको नहीं समझ में आ रहा है। हॉर्नेट एक टू व्हीलर की कंपनी भी, जैसे बजाज है, होंडा है, हीरो है वगैरह वगैरह, ऐसे एक यूएस की कंपनी भी है। अब किसी बाइक वाली कंपनी का तो घोंसला बनेगा नहीं। अब ये हॉर्नेट क्या होता है ये हम आपको समझाना चाहते हैं। इस तरीके से यदि आप idioms एंड फ्रेजेस को समझ के थोड़ा बहुत अंडरस्टैंड करके रिलेट करने का प्रयास करेंगे तो चीज़ों को याद रखना आप सबों के लिए काफ़ी इजी होगा, स्मूथ होगा। कैसे इसको सीखिए, जैसे बी मतलब समझते हैं, बी मतलब मधुमक्खी, ठीक है, तो मधुमक्खी के जैसा ही एक और जीव होता है, दिखने में उसी के जैसा होता है, ठीक है, दिखने में उसी के सिमिलर होता है, एग्जैक्टली सेम नहीं होता, सिमिलर होता है। उसका जो घोंसला होता है, जैसे बी का हाइव होता है ना, मधुमक्खी का छत्ता होता है, ठीक है, इन द सेम वे उसका भी छत्ता होता है। अब आप जरा ध्यान दीजिए, तो उस मधुमक्खी टाइप का जो जीव होता है, उसका जो घोंसला है, उसका जो हाइव है, आप उसको जाके ऐसे स्टीर कर दीजिए, हिला दीजिए थोड़ा सा, अब थोड़ा सा हिला डुला दीजिए, पत्थर मार दीजिए। अब मान लीजिए कि ये बी का ही घोंसला है, ठीक है, बी हाइव है, ये मधुमक्खी का छत्ता है, आप उसमें पत्थर मार दीजिए, उसको जाके थोड़ा सा हाथ से हिला डुला दीजिए या डंडे का यूज़ करके हिला डुला दीजिए, फिर देखिए जलवा। मतलब क्या होता है कि जैसे ही मधुमक्खी का जो छत्ता होता है, उसका जो हाइव होता है, नेस्ट होता है, आप यदि उसको टच करेंगे, उसको डिस्टर्ब करने का प्रयास करेंगे, तो उसमें जितनी भी मधुमक्खियाँ होती है सब उस व्यक्ति पे टूट पड़ती है।
ठीक है, मतलब क्या किया आपने, मुसीबत मोल ले लिया। मुसीबत क्या किया आपने, मोल ले लिया, अपने लिए समस्या को खुद से पैदा कर लिया। ठीक है, अब आइए यहाँ पे हम लोग ऑप्शन की तरफ चलते हैं। कॉल फॉर डायलॉग मतलब बातचीत के लिए बुलाना। लीड अ रिवोल्ट, रिवोल्ट क्या होता है, विद्रोह, तो एक विद्रोह का नेतृत्व करना। ठीक है, प्रोवोक ट्रबल, ट्रबल क्या, परेशानी, तो अपने लिए परेशानी बढ़ा लेना, प्रोवोक ट्रबल। ये देखिए डिस्ट्रॉय अ नेस्ट, किसी घोंसले को बर्बाद कर देना। अब जरा सोचिए, हम लोगों ने जो इन्फरेंस निकाला था, जो अनुमान लगाया था, उससे मिलता जुलता ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। तो इस प्रकार से आप किसी भी ईडियम को बिना रटे लंबे समय तक एक बार में देखते के साथ हमेशा के लिए याद रख सकते हैं। ठीक है, चलते हैं आगे यहाँ से और कुछ और नए क्वेश्चन को हम लोग ढूंढने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए, एक्शन मतलब काम, स्पीक मतलब बोलना, लाउडर मतलब तेज। अब ये लाउडर क्या है, कॉम्परेटिव डिग्री में, इसलिए इसके साथ क्या लगा हुआ है, दैन लगा हुआ है। वर्ड्स मतलब कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं, या कभी-कभी आपको ऐसे कुछ लोग देखने को मिलते हैं जो अपने बारे में खुद की बहुत तारीफ करते हैं, हमने ये काम किया, हमने वो काम किया। कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो अपने बारे में बहुत कम बोलते हैं, अपने बारे में बहुत कम बोलते हैं, और जितना बोलते हैं उससे ज़्यादा उनका काम बताता है कि वो किस टाइप के इंसान हैं। ठीक है, बात समझ में आई। ये उसी तरीके का ईडियम है। अब आइए इसके ऑप्शन की तरफ चलते हैं। What do what you don't say is what you are, मतलब आप जो नहीं बोलते हैं आप वैसे टाइप के इंसान हैं। ठीक है, अगला what you do is your own business, आप जो कुछ भी करते हैं ये आपका अपना बिजनेस है, ये आपका अपना काम है। तो ये दोनों ऑप्शन कैंसिल। हम लोगों ने जो इसका मीनिंग निकाला है, इसका जो मीनिंग हम लोगों ने समझने का प्रयास किया उससे ये रिलेट नहीं करता है। Next option number C, what you do reveals the real you, मतलब आप जो कुछ भी करते हैं आपका काम इस बात को उजागर करता है, इस बात की पुष्टि करता है कि आप क्या हैं। बात समझ में, मतलब आप जितना बोलते हैं उससे ज़्यादा आपका काम आपके बारे में बताता है। ठीक है, ये हो सकता है। अगला देखें, what you can see may not be true, आप जो कुछ भी देख सकते हैं वो सही हो इसकी कोई गारंटी नहीं है, उसके सही होने की संभावना कम होती है। ठीक है, तो ये रिलेट नहीं किया। अब जो हम लोगों ने अनुमान लगाया था उससे रिलेटेड ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं, कुछ और idioms की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अ पीस ऑफ केक, जरा देखिए हम सब लोग बर्थडे में केक काटते हैं, ठीक है, अब ज़रा ध्यान दीजिए, यदि आप सब्जी काटने जाते हैं तो आपका जो चाकू होता है वो काफ़ी शार्प होना चाहिए, तेज़ धार वाला होना चाहिए, तभी आप उसको काट पाते हैं। ठीक है, लेकिन ज़रा ध्यान दीजिए, जब आपको केक काटना होता है तो लकड़ी का चाकू दे दिया जाए, आपको प्लास्टिक का चाकू दे दिया जाए, उससे भी कट जाता है कि नहीं? मतलब केक को काटना कैसा काम है? बहुत आसान सा काम है, बहुत ईजिली कटता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए a piece of cake, cake मतलब केक जहाँ कहीं भी आपको मिलेगा वो रिलेटेड टू इजी स्मूथनेस, इसी का वो सिंबल है। ठीक है, तो मतलब आप सीधा समझ जाइए कि कहीं ना कहीं आसान चीज़ के बारे में चर्चा की जा रही है। समथिंग सीरियस मतलब बहुत कुछ ऐसा चीज़ जो गंभीर है, सीरियस है, तो सीरियस केक से रिलेटेड होगा नहीं। समथिंग डिफिकल्ट ये होगा नहीं। समथिंग इजी ये हो सकता है। समथिंग अम्यूजिंग, अब केक में अम्यूजमेंट नाम का, इंटरटेनमेंट नाम का कौन सा चीज़ होगा? ठीक है, तो एक ही आंसर बचा, समथिंग इजी। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हम लोग, कॉच पोटैटो। अब ये देखिए, ये एक ऐसा व्यक्ति होता है जो घर में बैठे बैठे, विशेष रूप से क्रिकेट के टाइम आप देखिएगा, जब आईपीएल चल रहा हो, वर्ल्ड कप चल रहा हो, तो ऐसे कुछ क्रिकेट के दीवाने लोग होते हैं हमारे आपके घर में, जो सुबह से रात तक जब तक मैच चलता रहेगा तब तक वो सोफे से नीचे नहीं उतरेंगे। एक गिलास पानी भी लेना है तो भाई देना जरा, किसी और से फरमाइश करते हैं। मतलब क्या, ये ऐसे लोग होते हैं जो आलसी होते हैं, जो आराम पसंद लोग होते हैं, जो मेहनत नहीं करने वाले होते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। इजी सब चीज़ों को यूज करना चाहते हैं, प्राप्त करना चाहते हैं। ठीक है, आइए, लेजी पर्सन हो सकता है, ओवरवेट कोई मतलब नहीं, स्किनी दुबला पतला, स्किनी का मतलब बहुत दुबला पतला, हाइपर एक्टिव मतलब बहुत ज़्यादा एक्टिव। अब बहुत ज़्यादा एक्टिव रहेगा तो सोफा पे बैठे बैठे पानी का, नाश्ते का, चाय का डिमांड थोड़े करेगा। ठीक है, उठ के थोड़ा चल सकता है, बना भी सकता है। नहीं हुआ, अब मेरा आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा लेजी पर्सन। ठीक है, नेक्स्ट आगे चलते हैं यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। और डाइम और डजन, ये डजन तो आप समझते हैं, डजन मतलब दर्जन, बारह पीस का एक यूनिट। अब ये डाइम क्या होता है ये आपको समझ में नहीं आता, अब हम आपको समझाते हैं डाइम क्या होता है। देखिए, जैसे आज के डेट में यदि हम बात करें तो एक रुपये का सिक्का, दो रुपये का सिक्का, पाँच रुपये का सिक्का, दस रुपये का सिक्का, ये आम बात है कि नहीं है? ठीक है, अभी पूरे इंडिया लेवल पे यदि हम लोग बात करें तो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है भाई सिक्के का, तो एक रुपये का सिक्का, क्योंकि अब दस पैसा चलता नहीं, बीस पैसा चलता नहीं, पच्चीस पैसा चलता नहीं, पचास पैसा भी बहुत कम जगहों पे चलता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जरा ध्यान दीजिए आप, इस डाइम का मतलब होता है डॉलर में, अमेरिकन करेंसी में दस पैसे का सिक्का। ठीक है, तो वहाँ डॉलर होता है और सेंट होता है, डॉलर होता है और सेंट होता है, जैसे अपने इंडिया में रुपए होते हैं और पैसे होते हैं। ठीक है, तो दस पैसे का उनके यहाँ जो सिक्का होता था उसको कहते हैं डाइम।
ठीक है, मतलब छोटी मोटी बात, बहुत साधारण सी बात, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए, मतलब दस पैसे में आपको कोई चीज़ एक दर्जन मिलता हो तो ये बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। जैसे अपने इंडिया में दस रुपये अगर टमाटर मिले, ठीक है, दस रुपये क्या मिले, टमाटर मिले। जाड़े के मौसम में पाँच रुपये टमाटर मिले, विशेष रूप से शहरी क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, ग्रामीण क्षेत्र की बात नहीं कर रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्र में जाइएगा तो कहीं कहीं पे दो रुपये में पाँच किलो टमाटर भी मिलता है, ठीक है, उसको छोड़ दीजिए। शहरी क्षेत्र की बात कीजिए जो प्योर अर्बन एरिया है, यदि वहाँ पे दस रुपये पाँच रुपये किलो टमाटर मिलता है तो शहर में काम करने वाले लोगों के लिए बड़ा ईजी होता है, बहुत स्मूथ है, बहुत सस्ता है, ठीक है। अब रिलेटेड ऑप्शन देखिए, फेनोमेनल मतलब किसी महत्वपूर्ण घटना की बात की जा रही है, एक्सपेंसिव महंगा, वेरी कॉमन बहुत सामान्य, अनकॉमन असामान्य, असामान्य चीज़ होगा तो पिकुलियर होगा, ये होगा नहीं, एक्सपेंसिव महंगा है नहीं, फेनोमिनल कोई महत्वपूर्ण घटना है नहीं, तो एक ही ऑप्शन बचा वेरी कॉमन। कॉमन बात है भाई, जाड़े के मौसम में पाँच दस रुपये किलो टमाटर का मिलना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आइए, बाइट का मतलब क्या होता है, चबाना, बाइट ऑफ चबा रहे हैं आप, ठीक है। More than one can chew मतलब कोई एक व्यक्ति जितना चबा सकता है उससे ज़्यादा मुंह में लेना, ठीक है। जैसे कभी-कभी आप किसी किसी को देखिएगा, विशेष रूप से छोटे बच्चों में ऐसे कुछ बच्चे होते हैं जिनके अंदर ऐसी हैबिट होती है, बहुत जल्दी जल्दी खाएंगे, मतलब एक बाइट लिए वो अभी ख़त्म नहीं हुआ तब तक एक दो बाइट और मार दिए, मुंह फूला हुआ है, ठीक है, मुंह भरा हुआ रहता है उनका खाने से, जो भी खाने की चीज़ वो बच्चा खा रहा हो, ठीक है। मतलब ये कि वो जितना एक बार में खा सकता है, चबा सकता है, उससे ज़्यादा वो यूज़ कर रहा है। मतलब ये कि ये तो ईडियम हो गया। इसका दूसरा मीनिंग आप समझिए, जो इसका मीनिंग इन्फर करके निकाला जा सकता है। किसी भी व्यक्ति की काम करने की जितनी क्षमता हो, योग्यता हो, उससे ज़्यादा काम उसके कंधे पे ले लेना, ठीक है, उससे ज़्यादा जिम्मेवारी उठा लेना, उससे ज़्यादा काम ले लेना। आइए ऑप्शन को ढूंढे हम लोग। To take on more than one can deal with, मतलब कोई एक व्यक्ति जितना काम कर सकता है उससे ज़्यादा ले लेना, में भी हो सकता है, ठीक है। To cheat someone and get away, मतलब किसी को धोखा देना और धोखा दे के वहाँ से भाग जाना, इसका यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं है। टू ईट क्विकली, बहुत जल्दी जल्दी खाना, एंड रन अवे, जल्दी जल्दी खाना और खा के वहाँ से भाग जाना, इसका भी यहाँ पे कोई मीनिंग नहीं है। To taste something while cooking, जब आप खाना बना रहे होते हैं तो बनाते बनाते उसको टेस्ट कर लेना, ठीक है। जैसे मान लीजिए सब्जी बना रहे हैं तो नमक कितना है, टेस्ट कैसा है, एक पीस निकाल लिए, थोड़ा सा खा लिए, ऐसी वाली बात। तो इसका भी यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं है। अब हमारा रिलेटेड ऑप्शन क्या बचा, ऑप्शन नंबर ए, तो ये हमारा आंसर, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, यहाँ से कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। Like talking to a brick wall, जैसे देखिए कभी कभी किसी लड़का और लड़की में, हस्बैंड या वाइफ में, किसी में भी देखिएगा, एक मेल और एक फीमेल में, ठीक है, बहुत प्यार मोहब्बत हो और किसी कारणवश दोनों में झगड़ा हो जाए, तो एक का फेस देखिएगा ईस्टवर्ड हो जाएगा, दूसरे का वेस्टवर्ड हो जाएगा, एक का चेहरा पूरब की तरफ, दूसरे का पश्चिम की तरफ, ठीक है। अब यदि दोनों में से कोई एक लिबरल हो, लेनिएंट हो, तो वो झुकेगा, जाएगा दूसरे से बात करने, और दूसरा क्या करता है, चुपचाप अपना चेहरा दीवार की तरफ बनाए हुए। अब पहला व्यक्ति जो भी बोल रहा है, जो भी पोलाइट है, जो आया है बात करने, वो कुछ भी बोल रहा है, दूसरा सुन के सब अनसुना किया हुआ है, मतलब उसको उसके बात में कोई इंटरेस्ट उस समय नहीं है। बात समझ में आई? उस समय उसके बात में उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है, कोई रुचि नहीं है। क्लियर? चलिए यहाँ पे देखें हम लोग, तो like talking to a brick wall, brick wall क्या होता है? ईंट की दीवार, मतलब दीवार से बात करने के समान, ठीक है। अब रिलेट कीजिए जरा। फैसिनेटेड मतलब आकर्षक, तो इसमें आकर्षण का, अट्रैक्शन का कोई सेंस नहीं है, ठीक है। इनअटेंटिव मतलब बिना किसी आकर्षण का, मतलब उसको सुन के भी अनसुना कर देना, ठीक है। फ्राइटेंड डरा हुआ, भयभीत। क्यूरियस उत्सुक। एक्साइटेड, तो एक्साइटेड होगा तो आगे बढ़ के बात करता भाई, ये है नहीं, डरा हुआ है नहीं। फैसिनेटेड ये होगा नहीं, एक ही ऑप्शन बचा इनअटेंटिव। क्लियर? नेक्स्ट आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए फिट एज अ फिडल। अब फिट का मतलब आप समझते हैं स्वस्थ, ठीक ठाक, बढ़िया। फिडल क्या होता है भाई? जैसे वायलिन आप देखें, गिटार आप देखें, ठीक है, तो आप कई मूवीज़ में देखे होंगे सलमान खान को गिटार बजाते हुए, ठीक है, या और भी कई एक्टर होते हैं ऐसे, ठीक है, जिनको फिल्मों में हम लोग देखते हैं। आप जरा देखिए फिडल होता क्या है। ऐसा कोई भी वाद्य यंत्र, कोई भी ऐसा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जिसमें थ्रेड का यूज़ किया गया होता है, ठीक है, चाहे वीणा हो, चाहे गिटार हो, चाहे वायलिन हो, ऐसा कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जिसमें धागे का यूज़ किया गया होता है। अब जरा ध्यान दीजिए, वो जो धागा होता है काफ़ी मजबूत होता है, तभी तो उसको बजाने के लिए आप देखिएगा कि लोहे का नेल यूज़ किया जाता है ऐसे ऐसे बजाने के लिए, ठीक है, काफ़ी मजबूत होता है, पूरा टाइट होता है, ठीक है, तो फिट है और वो कैसा स्ट्रॉन्ग है, भले ही दिखने में आपको पतला लगता है बट वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। बात समझ में आ रही है? तो ये है इसका मीनिंग। फिट तो होगा ही, फिट के साथ साथ स्ट्रॉन्ग भी होगा, फाइन भी होगा। तो फिट एज अ फिडल का मीनिंग होता है हेल एंड हर्टी, ठीक है। चलिए, हेल एंड हर्टी का मीनिंग भी वही होता है, स्वस्थ और मजबूत। प्लेइंग अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट मतलब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को बजाना, ये होगा नहीं। यहाँ जाइए सिंगिंग हैप्पीली मतलब खुश होके गाना गाना, ये भी नहीं। ऑफ द राइट साइज मतलब ठीक जितना होना चाहिए उतने ही साइज का, ये भी नहीं।
हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग, ये स्ट्रॉन्ग से रिलेट कर गया, हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले idioms एंड फ्रेजेस की तरफ। अब यहाँ पे देखिए ये सेकंड पैटर्न का क्वेश्चन हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इस सेकंड पैटर्न के क्वेश्चन में देखिए हम सबों को क्या देखने को मिल रहा है भाई, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपको एक सेंटेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब देखिए सेंटेंस छोटा सा है, आसान से शब्दों का इसमें प्रयोग किया गया है। यहाँ पे देखिए ईडियम क्या है भाई, तो ईडियम है ये get the hang of, get the hang of. अब ये जो गेट द हैंग ऑफ है इसके लिए आपको मीनिंग बताना है, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपको to get the hang of का मीनिंग नहीं आता है, अब आप इसका मीनिंग तो निकाल सकते हैं, it took Rohan long time, मतलब रोहन को लंबा समय लगा, ठीक है। The machine in the new factory, मतलब नए फैक्ट्री में जो मशीन लगा हुआ है उसको कैसे चलाते हैं, कैसे वो काम करता है या कैसे उसको ऑपरेट करेंगे, इस चीज़ को सीखने में रोहन को लंबा समय लगा, ठीक है। अब इससे रिलेटेड आप ऑप्शन जरा ढूंढिए, आइए ऑप्शन की तरफ चलते हैं। लर्न हाउ टू यूज़, मतलब ये सीखना कि कैसे इसका यूज़ हम लोग करेंगे, ठीक है। ये सीखने में उसको लंबा समय लगा। पुट अप सेफली, मतलब मशीन को कैसे सेफली रखते हैं नए फैक्ट्री में, ये सीखने में उसको लंबा समय लगा, ठीक है। ब्रिंग समवन टू रन, मतलब किसी को दौड़ने के लिए लाना, दौड़ाने के लिए लाना, ठीक है। क्लीन एंड ड्राई, साफ करना और सुखाना, ठीक है। तो कपड़ा है नहीं कि साफ कीजिएगा सुखाइएगा, कैंसिल, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल। रिलेटेड आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बात समझ में आई। यहाँ से चलते हैं आगे, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, to have a gut feeling. अब इसमें देखिए टू हैव मतलब होना, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि मेरे चार भाई हैं, दो बहन हैं, तो आई हैव यूज़ करते हैं, I have four brother and two sister, इस तरीके से हम लोग यूज़ करते हैं। यहाँ देखिए ये गट फीलिंग क्या होता है, गट फीलिंग होता है जो नेचुरल फीलिंग है, नेचुरल यानी कि स्वच्छंद, जो आपको जन्मजात मिला है, जो आप बिना दिमाग लगाए आपका नेचर है, जो फीलिंग है, उस फीलिंग को हम लोग कहते हैं गट फीलिंग, ठीक है। तो जो नेचुरल से रिलेटेड है उसको ढूंढना शुरू करें हम लोग। टू एक्सपीरियंस डिस्कम्फर्ट, मतलब कठिनाई का, मुसीबत का अनुभव करना। टू फील एन इंस्टिंक्ट और इंट्यूशन, ये देखिए इंस्टिंक्ट मतलब हो गया स्वच्छंद, नेचुरल, ठीक है। To have pain in the abdomen, मतलब एब्डोमेन में पेन को महसूस करना, आपके पेट में दर्द होना। टू सफ़र फ्रॉम इन्फ्लेमेशन, मतलब आपके बॉडी में कहीं ना कहीं इन्फ्लेमेशन आ गया है, कहीं ना कहीं सूजन आ गई है, ठीक है, उससे परेशान होना, उससे सफ़र करना। तो अब जरा देखिए ये जो नेचुरल फीलिंग थी, नेचुरल फीलिंग से रिलेटेड वर्ड क्या, वर्ड क्या है हमारा, तो नेचुरल फीलिंग से रिलेटेड वर्ड है हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या है, ऑप्शन नंबर बी है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन फिर देखिए इसी पैटर्न का है, Akshay is likely to take the heat. यहाँ देखिए to take the heat for, फॉर हैविंग मिसकैलकुलेटेड। अब जरा देखिए, मिसकैलकुलेटेड मतलब कैलकुलेशन में कहीं ना कहीं उससे गलती हो गई। किसमें? खर्च के लिए जो भी उसको रुपए पैसे मिले होंगे या उसका जो भी अकाउंट होगा उसमें उससे गलती हो गई। अब गलती हो गई तो क्या होगा, अब आपके जो भी सीनियर होंगे वो क्या करेंगे, आपकी डांट लगाएंगे, फटकार लगाएंगे, ठीक है, इस तरीके की एक्टिविटी आपके साथ करेंगे। तो Akshay is likely to take, मतलब अब अक्षय को क्या मिलेगा इस गलती के लिए, उसको क्या मिलेगा, तो कुछ डांट फटकार मिलेगा। रिलेटेड ऑप्शन ढूंढिए। फील वेरी हॉट मतलब बहुत गर्म महसूस करना, ठीक है, एक्साइटेड महसूस करना, कोई मतलब नहीं है। रिसीव क्रिटिसिज्म मतलब आलोचना होगा, आपकी डांट फटकार लगेगी। स्कॉल्ड एवरीवन मतलब अक्षय जो है हर किसी को जाके प्रत्येक व्यक्ति को डांटेगा, गलत। एंजॉय वार्म क्लाइमेट मतलब गर्म मौसम का, गर्मजोशी वाले वातावरण का आनंद उठाना, ठीक है। रिलेटेड ऑप्शन क्या बचा हमारा, तो रिलेटेड ऑप्शन एक ही बना, रिसीव क्रिटिसिज्म। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। To restart his cash strapped, cash का मतलब समझते हैं पैसा। कैश स्ट्रैप्ड एक वर्ड है जिसका मीनिंग होता है कि वहाँ पे पैसे की बहुत आर्थिक मंदी है, तंगी है। जैसे आप श्रीलंका में देख रहे होंगे, श्रीलंका में देखिए, पाकिस्तान में देखिए, कैश स्ट्रैप्ड ये कंट्री हो चुके हैं, ठीक है। मतलब ये कंट्री क्या हो चुके हैं, ऐसे हो चुके हैं जहाँ पे आर्थिक बदहाली आ चुकी है, ठीक है, गरीबी आ चुकी है, जहाँ पे पैसे नहीं हो, ठीक है, या पैसे हो तो बहुत कम हो। To restart his cash strapped company, मतलब समझिए ना, कंपनी को स्टार्ट करने के लिए फिर से ही decided to apply for a bank loan, मतलब जो भी कंपनी है उसको फिर से शुरू करने के लिए उसने क्या किया, तो बैंक से लोन के लिए अप्लाई किया। तो कंपनी कैसी है, कंपनी को फिर से स्टार्ट करने के लिए आपको लोन लेने की ज़रूरत कब पड़ेगी, जब आपके पास सफिशिएंट मनी नहीं है, मतलब आपके पास पैसे कितने हैं, कम है। बात समझ में आ रही है। चलिए यहाँ पे देखिए हम लोग, तो कैश स्ट्रैप्ड का मीनिंग क्या हो गया, एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव मतलब महंगा, ऐसा नहीं होगा। इम्प्रूविंग मतलब इम्प्रूव कर रही है कंपनी, और इम्प्रूव कर रही कंपनी को फिर से रीस्टार्ट करना हो तो ये तो होगा नहीं। कंपनी अगर रन कर रही होती, इम्प्रूव कर रही होती तो उसको रीस्टार्ट नहीं किया जाता, तो ये रिलेट नहीं करता है। इम्पोवरिज्ड, इम्पोवरिज्ड क्या होता है भाई, कैश स्ट्रैप्ड मतलब जहाँ पे पैसे की एकदम आर्थिक तंगी हो, गरीब, क्या होता है, गरीब होता है, ठीक है, तो ये हो सकता है। एक्सपेंडिंग विस्तार करना, फैलाना, तो यहाँ पे ये होगा नहीं, एक ही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पुल योरसेल्फ टुगेदर, पुल का मतलब खींचना, योरसेल्फ अपने आप को, टुगेदर मतलब एक साथ, मतलब आप लोग क्या करें, अपने आप को एक साथ अटैच करें, मतलब पहले अलग-अलग हो गए, जैसे यूएसएसआर से टूट के बहुत सारे कंट्री बन गए। अब देखिए रसिया ने यूक्रेन पे, यूक्रेन जो यूएसएसआर का पार्ट हुआ करता था उसी पे अटैक कर दिया, ठीक है।
ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो फिर से एक साथ हो जाना मतलब यूनाइट हो जाना, ठीक है, मतलब बेहतर होना, अपने आप को मजबूत बनाना, फिर से पहले की स्थिति में आ जाना, अच्छा हो जाना, रिकवर कर लेना, ठीक है, ऐसा कुछ इसका मीनिंग आएगा। यूज़ अ रोप लैडर मतलब रस्सी वाला जो सीढ़ी होता है जो बड़े-बड़े ऊंचे बिल्डिंग्स में बाहर से पेंट करने के काम लिए जाते हैं, उसका यूज़ करना। रिगेन कंपोजर, कंपोजर क्या भाई, मेंटल सेटिस्फैक्शन, मानसिक शांति, तो मानसिक शांति को फिर से प्राप्त करना, ठीक है, ये हो सकता है। टॉक अबाउट फिटनेस, फिटनेस के बारे में बात करना। बी फ्रेंडली विथ एवरीवन, प्रत्येक व्यक्ति के साथ फ्रेंडली हो जाना, तो ये हमारा आंसर होगा नहीं, ये हमारा आंसर होगा नहीं, ये हमारा आंसर होगा नहीं, एक ही आंसर बचता है हमारा, ये रिगेन कंपोजर, ठीक है, बात समझ में आई। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए हम लोगों के पास आज और कुछ नए क्वेश्चन हैं ओ डब्ल्यू एस के। अब देखिए ओ डब्ल्यू एस के क्वेश्चन को बनाने के लिए फिर आपको क्या करना चाहिए, वही बात जो हमने आपको पहले से synonyms और antonyms में बता रखा है। देखिए इसमें आपको गिवन क्या होता है, आपको एक सेंटेंस या क्लॉज यहाँ पे गिवन होता है, मतलब ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स आपको यहाँ पे गिवन होते हैं और इन ग्रुप ऑफ वर्ड्स को आपको रिप्लेस करना होता है, इनके बदले आपको एक सिंगल वर्ड का यूज़ करना होता है, ठीक है। इसी को हम लोग कहते हैं one word substitution. जरा ध्यान से देखें, एन अपराइट बार मतलब एक ऐसा बार, एक ऐसा रड हो या कोई भी ऐसा चीज़ हो जो अपराइट हो, खड़ा हो, ठीक है। पोस्ट, बार हो या पोस्ट हो, और फ्रेम फॉर्मिंग अ सपोर्ट और अ बैरियर, तो या तो वो सपोर्ट के लिए खड़ा हो, जैसे सड़कों पे आप चलते हैं तो कहीं-कहीं आप देखते हैं डायरेक्शन दिया होता है कि दिल्ली जाना है इस डायरेक्शन में, आगरा जाना है उस डायरेक्शन में, कर्नाटका जाना है उस डायरेक्शन में, हावड़ा जाना है उस डायरेक्शन में, एंड सो ऑन, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें हो। अब इसके लिए देखिए यहाँ पे आपको चार वर्ड गिवन होते हैं। अब इस प्रत्येक वर्ड का मीनिंग हम सबों को आना चाहिए, तभी हम इसका आंसर कर पाएंगे, या कम से कम चार में से तीन का मीनिंग तो ज़रूर से आना ही चाहिए। तो इसके लिए फिर हम लोगों को क्या करना चाहिए, फिर वही बात जैसा हमने आपको पहले से synonyms antonyms में बता रखा है। ये जितने भी वर्ड हैं इसमें से जिस किसी भी वर्ड का मीनिंग आपको नहीं आता है उसको कॉपी में लिख के हम लोगों को याद करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए कैसे, रिपोज का मीनिंग क्या होता है, रिपोज का मीनिंग होता है रेस्ट, आराम करना, विश्राम करना, ठीक है। स्टेंशन क्या होता है भाई, स्टेंशन होता है जो कहीं भी खड़ा हुआ कोई भी पोस्ट होता है। रिकम्बेंट क्या होता है, लेटा हुआ, तो लेटा हुआ कोई भी मूर्ति हो सकता है, व्यक्ति हो सकता है। अब किस तरीके से लेटा हुआ, पीठ के बल या पेट के बल, ये इसमें एक्सप्लेन नहीं होता है। किसी भी तरीके से लेटा हुआ हो सकता है। मूर्ति या स्टैचू के लिए इसका ज़्यादातर यूज किया जाता है। रिकम्बेंट मतलब लेटा हुआ।
ठीक है। सुपाइन क्या होता है भाई? सुपाइन होता है पीठ के बल लेटना। सुपाइन क्या होता है? पीठ के बल लेटना। इसका यूज ज़्यादातर इंसान के लिए किया जाता है या जानवरों के लिए किया जाता है, अर्थात लिविंग बींग्स के लिए किया जाता है। जब भी कभी हम लोग जैसे बेड पे लेटे हों तो पीठ वाला जो पार्ट है वो बेड के टच में हो और फेस जो हो अपर सीलिंग के तरफ हो, इसको हम लोग कहते हैं सुपाइन। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, मान लीजिए कि इस रिपोज का मीनिंग हमें आता है, ठीक है, रिपोज का मीनिंग हम लोगों को आता है, रिकम्बेंट का मीनिंग आता है, सुपाइन का मीनिंग आता है, इसका मीनिंग नहीं आता। ठीक है, तो जो क्वेश्चन था उससे ये रिलेट नहीं करता, ये रिलेट नहीं करता, ये रिलेट नहीं करता। अब जो बचा यदि उसका मीनिंग आपको आता है तो भी ठीक है, नहीं आता है तो भी वही उसका आंसर होगा। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? स्टैंसन। इसको पढ़ते हैं स्टैंचियन नहीं पढ़ते, इसको पढ़ते हैं स्टैंसन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है कैपेबल ऑफ बीइंग इमेजिन्ड और ग्रास्प्ड मेंटली, मतलब कोई भी व्यक्ति इसके योग्य हो कि वो मानसिक रूप से किसी चीज़ को सीख सकता है, समझ सकता है। ठीक है, मानसिक रूप से सीखने समझने के लायक। आते हैं यहाँ पे डैजलिंग। डैजलिंग क्या होता है? चकाचौंध से भरा हुआ, जिसमें चमक हो, लचर हो, बहुत ज़्यादा चमकीला। ठीक है, स्टनिंग, स्टनिंग मतलब चौंका देने वाला, स्टनिंग मतलब चौंका देने वाला। ठीक है, ये दोनों एक प्रकार से हम लोग कहें तो दोनों एक दूसरे के synonyms हैं। आगे बढ़ते हैं, स्पेक्टाकुलर, ये भी होता है शानदार, बहुत बढ़िया, स्प्लेंडर, स्प्लेंडिड। ठीक है, ये इसका मीनिंग होता है। तो इस बेसिस पे ये तीनों क्या हो गए, तीनों एक दूसरे के synonyms हो गए। ठीक है, अब ये देखिए कंसीवेबल, कंसीव का मतलब होता है परसीव, कंसीव का मतलब क्या होता है? परसीव। यदि आप किसी चीज़ को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं मेंटली, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? कंसीव या परसीव, दोनों एक ही वर्ड है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग the study of ancient writing and scriptures. देखिए एंशिएंट राइटिंग स्क्रिप्चर, ठीक है, अब आते हैं यहाँ पे हम लोग डेमो। डेमो का मीनिंग क्या होता है? ये देखिए ये रूट वर्ड है डेमो। ग्राफी का मीनिंग क्या होता है? लिखना। ठीक है, क्रेसी का मतलब क्या होता है? शासन। तो डेमो में क्रेसी लगा दीजिएगा, हो जाएगा लोकतंत्र। डेमोग्राफी, डेमोग्राफी क्या होता है भाई? तो डेमो का मतलब क्या होता है? पॉपुलेशन, भीड़। ठीक है, तो ये भीड़ से रिलेटेड हो गया। अल्केमी क्या होता है? पुराने ज़माने में आप पौराणिक कथाओं में सुनेंगे कि पहले के लोगों के पास एक ऐसा टेक्निक हुआ करता था जिससे वो किसी भी मेटल को या किसी भी चीज़ को वो लोग सोने में कन्वर्ट कर देते थे। जैसे आयरन को गोल्ड में कन्वर्ट कर देंगे एंड सो ऑन, इसी प्रकार से। ठीक है, तो ये जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी था किसी चीज़ को सोने में कन्वर्ट करने का, उसको हम लोग कहते हैं अल्केमी। क्या कहते हैं? अल्केमी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये देखिए एंथ्रोपो, एंथ्रोपो का मीनिंग होता है ह्यूमन। क्या होता है? ह्यूमन, मानवतावादी, मानव से रिलेटेड। अब ये लॉजी का मतलब क्या होता है? लॉजी होता है स्टडी, एंथ्रोपोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ ह्यूमन। ठीक है, ये ह्यूमन बीइंग। अब ये देखिए पालियो, पालियो क्या होता है भाई? पालियो होता है एंशिएंट राइटिंग से रिलेटेड।
पालियो एंशिएंट राइटिंग या स्क्रिप्ट, उससे रिलेटेड, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। बात समझ में आई? ऊपर वाले का आंसर क्या था? ऊपर वाले का आंसर था कंसीवेबल, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ, the practice of writing dictionary. अब इसमें आते हैं हम लोग, यहाँ देखिए ये क्यूरेटर, क्यूरेटर क्या होता है भाई? तो किसी म्यूजियम में हम लोग जाते हैं, संग्रहालय में जाते हैं, वहाँ का जो चीफ होता है, उसकी जो देख रेख करने वाला पर्सन होता है, ऑथोरिटी होता है, उसको हम लोग कहते हैं क्यूरेटर। पब्लिकेशन क्या होता है? प्रकाशन, ठीक है, ये बात आपको समझ में आती है। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए फाइलो, फाइलो क्या होता है भाई? फाइलो होता है लैंग्वेज का history, history of development of language, ठीक है। या एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज का कैसे, अ, विकास हुआ, एक लैंग्वेज से दूसरा लैंग्वेज कैसे बना, इसके इतिहास को या इसका इतिहास का जो डिस्क्रिप्शन होता है, इसकी जो स्टडी होते है, उसको कहते हैं हम लोग फाइलो। और लॉजी लगा हुआ है, लॉजी मतलब स्टडी। लेक्सिको का मतलब होता है lexico, lexico root word lexico का मीनिंग क्या होता है? डिक्शनरी, ठीक है। ग्राफी मतलब लिखना। तो डिक्शनरी से रिलेटेड ये देखिए डिक्शनरी था, डिक्शनरी से रिलेटेड वर्ड क्या मिला? ऑप्शन नंबर सी, लेक्सिकोग्राफी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Something which is not thorough और प्रोफाउंड, एक ऐसा चीज जो बहुत गहराई में नहीं हो, बहुत डीप में नहीं हो। प्रोफाउंड का मतलब होता है डीप, ठीक है। जैसे किसी को बहुत ज़्यादा किसी चीज़ की नॉलेज हो तो हम लोग कहते हैं प्रोफाउंड नॉलेज, ठीक है। ये देखिए सुपर नेचुरल, ये तो आप बचपन से जानते हैं सुपर नेचुरल। सुपरफ्लुअस क्या होता है? अननेसेसरी, अननेसेसरी, अनवांटेड, फालतू का, बेकार का। सुपरफिशियल, ये भी आप जानते हैं, छिछला, जिसमें बहुत गहराई नहीं हो, चाहे वो नदी हो या नॉलेज हो या कोई और चीज़ हो। डिप्लॉय का मतलब क्या होता है? डिप्लॉय होता है जैसे अभी आप देखें कि इंडिया और चाइना, इंडिया और चाइना में जब टेंशन हुआ बॉर्डर एरिया को लेकर के, तो भारत सरकार ने क्या किया, बॉर्डर एरिया पे अपने सैनिकों को तैनात कर दिया, ठीक है। इसको कहते हैं डिप्लॉय। क्या कहते हैं? डिप्लॉय कहते हैं, ठीक है। तो अब इसका आंसर डिप्लॉय नहीं है, आप ये मत समझ लीजिएगा कि इसका आंसर ही डिप्लॉय है। इसका आंसर डिप्लॉय नहीं, इसका आंसर क्या है? सुपरफिशियल, जिसमें गहराई नहीं हो, ठीक है। नेक्स्ट, एंग्री और बीटर डिसएग्रीमेंट। देखिए एंग्री और bitter disagreement over fundamental issues. Fundamental issues मतलब आप इसको सीधे समझिए, छोटे छोटे बातों पे नाराज हो जाना, छोटे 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 बातों को लेके डिसएग्रीमेंट हो जाना, ठीक है, बाताबाती हो जाना, टेंशन हो जाना, गुस्सा हो जाना। अकॉर्ड, अकॉर्ड का मतलब होता है सहमति, तो इसका कोई मीनिंग नहीं बना। अमिटी, ये हम आपको पहले बता चुके हैं, वो क्या पार्ट वन पार्ट टू में। अमिटी क्या होता है भाई? अमिटी होता है फ्रेंडशिप, ठीक है, फ्रेंडली।
बनेगा नहीं। ये देखिए अफिनिटी, अफिनिटी होता है इंक्लिनेशन, लगाव, किसी चीज़ के प्रति लगाव, झुकाव, प्रीडाइलेक्शन, तो अफिनिटी होगा नहीं। अब एक ही बचा स्ट्राइफ। स्ट्राइफ क्या होता है भाई? तो छोटी छोटी बातों पे लड़ाई करना, झगड़ना, उसी में छोटी छोटी बातों में उलझा रहना, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। A routine task specially a household one, मतलब घर का जो रूटीन वर्क होता है, जैसे मान लीजिए हमारी आपकी माँ यदि हाउस वाइफ है, हाउस वाइफ है, होम मेकर है, तो घर में उनका जो छोटा छोटा घरेलू काम होता है डेली वाला, उसको हम लोग कहते हैं हाउस होल्ड वर्क या हाउस होल्ड चॉर्स, ठीक है। अब आ जाइए, देखिए ये चौर, चौर का मतलब होता है घरेलू काम। मोबाइल, ये मोबाइल क्या होता है? Moil equal to toil, moil equal to toil, ये देखिए मोबाइल टॉयल, ये दोनों क्या होता है? दोनों होता है एड़ी चोटी एक कर देना। टॉयल का मतलब होता है एड़ी चोटी एक कर देना, जी जान लगा देना, बहुत कठिन परिश्रम करना। मोबाइल का मतलब ये होता है हार्ड वर्क, टॉयल का मतलब ये होता है हार्ड वर्क, ठीक है। तो ये हो गया हार्ड वर्क। इधर आ जाइए सर्विच्यूड। सर्विच्यूड क्या होता है? दास्ता, गुलामी। ये ट्रेवल क्या होता है भाई? ट्रेवल होता है कि किसी बुरी स्थिति का बहुत अच्छा अनुभव होना, किसी बुरी स्थिति का बहुत अच्छा अनुभव होना। जैसे नरेंद्र मोदी चाय बेचने वाले थे तो आर्थिक रूप से बहुत संपन्न परिवार से बिलोंग नहीं करते, तो उनसे ये आशा किया जाता है कि उनको गरीबों की क्या स्थिति रही होगी, इसका उनको बेहतर अनुभव रहा होगा, ठीक है। तो ऐसे अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस को हम लोग कहते हैं ट्रेवल, ठीक है। नेक्स्ट, तो इसका आंसर क्या बनेगा? इसका आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हैव सलाइवा। सलाइवा क्या होता है भाई? लार। सलाइवा क्या होता है? लार। Dripping copiously from the mouth, मतलब मुंह से लगातार लार टपकते रहना, गिरते रहना, जैसे कुछ बच्चों में होता है, ठीक है, कुछ जानवरों में होता है, कुछ कुत्तों में होता है, ठीक है। कैस्केड क्या होता है? अब इनकी तरफ आते हैं हम लोग, तो सबसे पहले आते हैं कैस्केड। कैस्केड क्या होता है? जलप्रपात, ठीक है, नेचुरल फॉल, जो वाटरफॉल्स होते हैं। ये स्लूइस क्या होता है? स्लूइस क्या होता है भाई? तो स्लूइस होता है नहर वगैरह में कोई जो बड़ा नहर होता है उसमें पानी को रोकने के लिए या एक्सेसिव वाटर हो जाता है तो उसको छोड़ने के लिए उसमें फाटक लगा होता है, डोर लगा होता है, तो उसका जो डोर होता है उसको हम लोग कहते हैं स्लूस। क्या कहते हैं? स्लूस कहते हैं, ठीक है। इनंडेट क्या होता है भाई? ये देखिए ये वर्ड रिपीट कर गया, synonyms antonyms में, वोकैब पार्ट वन या पार्ट टू में इसको हम लोगों ने पढ़ा था। इनंडेट क्या होता है भाई? एनगल्फ। इनंडेट का मतलब होता है जलमग्न करना, निमग्न करना, डुबो देना, ठीक है। स्लॉबर, स्लॉबर क्या होता है? स्लॉबर का मतलब ही होता है सलाइवा। क्या होता है? सलाइवा। तो सलाइवा से रिलेटेड एक ही वर्ड है, सीधा आंसर कीजिए, आगे निकलते रहिए। अब फैमिली ऑफ यंग एनिमल्स, मतलब जो यंग एनिमल्स होते हैं, जो छोटे-छोटे जानवर होते हैं, उनके ग्रुप को हम लोग क्या कहते हैं, उनके फैमिली को हम लोग क्या कहते हैं।
होड, होड का मीनिंग क्या होता है? लार्ज संख्या में, बड़ी संख्या में लोगों का एकत्रित होना, लोगों का जो समूह होता है बड़ी संख्या में, उसको हम लोग कहते हैं होड। ग्रुप आप समझते हैं किसी चीज़ का ग्रुप हो सकता है। ये ब्रूड क्या होता है भाई? तो ब्रूड ओवर, ब्रूड के साथ देखिए एक वर्ड यूज किया जाता है ब्रूड ओवर। ब्रूड ओवर ये कोलोकेशन है। ब्रूड ओवर का मतलब होता है गहन चिंतन करना, विचार करना, गहन चिंतन करना, विचार करना, ठीक है। और ब्रूड का दूसरा मीनिंग भी होता है। ब्रूड का दूसरा मीनिंग क्या होता है? ब्रूड का दूसरा मीनिंग होता है छोटे छोटे जानवरों का फैमिली। ये एयन क्या है भाई? ईयन क्या है? तो ईयन को हम लोग सीखे। ईयन होता है a period of thousands of years, मतलब हजारों वर्षों का जो एक यूनिट बनाए तो उस यूनिट को हम लोग कहते हैं ईयन। क्या कहते हैं? ईयन। तो ये टाइम से रिलेटेड है, ये फैमिली से रिलेटेड है, इंसान से रिलेटेड है, पीपल से रिलेटेड है, एनिमल से रिलेटेड ये है, ठीक है। तो ये हो गया ऑप्शन नंबर बी हो गया हमारा आंसर। नेक्स्ट अगले में चलते हैं, बियॉन्ड और above the range of normal और फिजिकल ह्यूमन एक्सपीरियंस। मतलब ये है कि एक ऐसा चीज जो सामान्य मानवीय चीज़ों से परे हो। जैसे आप देखते हैं किसी धार्मिक सीरियल में देखते हैं, चाहे वो अलिफ लैला हो या रामायण टाइप का सीरियल हो, इस टाइप के आप किसी भी जगहों पे जाते हैं या इस टाइप के किसी भी सीरियल को आप देखते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ ऋषि मुनि टाइप के लोग मिलते हैं, ठीक है। उनके पास सामने कोई जाता है, उनकी आंखें खुलती है और सामने वाले की सारी समस्या उनको पता है, ठीक है। ये कैसे पता हो गया भाई? पचास साल बाद, सौ साल बाद, दो सौ साल बाद, दो हज़ार साल बाद क्या होगा, ये चीज़ें उनको पहले से पता होती है। तो ये कैसे हो जाता है भाई? यही है सुपर नेचुरल चीज़ें, ठीक है, जो सामान्य मानवीय के लिए पॉसिबल नहीं है। ये देखिए मंडेन, मंडेन क्या होता है? ऑर्डिनरी, सामान्य, सिंपल, ठीक है। अब ये रिबाल्ड क्या होता है? अश्लील टिप्पणी, अश्लील टिप्पणी। जैसे कुछ लोगों का जो गंदे टाइप के लोग होते हैं, जो लो माइंडेड लोग होते हैं, उनका एक नेचर होता है। किसी लड़की को देखे, किसी महिला को देखे तो उसके ऊपर अभद्र टिप्पणी कर रहे हैं, अश्लील टिप्पणी कर रहे हैं। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं रिबाल्ड, ठीक है। ये आ जाए कोर्स। कोर्स होता है खुरदरा, रुखड़ा। जैसे ईंट, आप ईंट को उठा लीजिए, जो मिट्टी वाली ईंट होती है, लाल ईंट जो होती है, उसको छू के देखिए स्मूथ होता है क्या? नहीं होता। लेकिन हमारे आपके घर जो होते हैं, जो वेल फर्निश्ड होते हैं, टाइल्स लगा हो, मार्बल लगा हो, अब उसका ज़रा आप सरफेस छू के देखिए, वो कैसा होगा भाई? तो स्मूथ होगा। तो उसका स्मूथ का अपोजिट होता है कोर्स। अब ये होता है ट्रांसीडेंट। ट्रांसीडेंट क्या होता है भाई? एक अवस्था से दूसरे अवस्था में जाना, एक अवस्था से दूसरे अवस्था में जाना, जो सामान्य मानवीय के लिए, कॉमन पर्सन के लिए पॉसिबल नहीं है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? जो अनकॉमन टाइप का चीज़ है वो, ठीक है, ऑप्शन हो गया बी।
नेक्स्ट अगला, प्रिजर्व अ राइट ट्रेडिशन और आइडिया, मतलब किसी भी अधिकार का, परंपरा का संरक्षण करना, विचार का संरक्षण करना in a form that ensures it will protect and respected. मतलब आप सीधा समझिए कि उसका सम्मान किया जाना चाहिए और सम्मान किया जाना चाहिए, उसको बचाना चाहिए, इसलिए उसको प्रिजर्व करना है, बचा के रखना है, ठीक है। अब देखिए प्रोफेन क्या होता है। प्रोफेन होता है किसी भी पवित्र चीज़ को अपवित्र करना, कलंकित करना, ठीक है। यहाँ आ जाइए सैक्रिलिग। सैक्रिलिग का मीनिंग भी वही होता है, तो प्रोफेन और सैक्रिलिग दोनों एक दूसरे के synonyms हो गए। ये देखिए ब्लैस्फेमी। ब्लैस्फेमी क्या होता है भाई? तो भगवान की निंदा करना, ईश्वर की निंदा करना, ये है ब्लैस्फेमी। एंसराइन, एंसराइन क्या होता है? पुरानी धार्मिक या परंपरागत चीज़ों को बचा के रखना, उसको प्रिजर्व करना, बनाए रखना, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अनअट्रैक्ट, सॉरी, एन अट्रैक्टिवली टॉल, मतलब आकर्षक रूप से सुंदर तरीके से बढ़िया सा टॉल, लंबा, ग्रेसफुल एंड डिग्निफाइड वुमेन, ठीक है। डिग्निफाइड का मतलब क्या? प्रतिष्ठित, प्रतिष्ठित महिला, ठीक है। अब आइए इन चारों का मीनिंग हम लोग सीखें। टर्स, टर्स क्या होता है भाई? टर्स होता है बेरुखी टाइप से, बेरुखे अनमने टाइप से किसी को कोई बात कहना, संक्षिप्त में, इन अ शॉर्ट, हाँ हम नहीं करेंगे, बात समझ में, इस तरीके से। अब ये देखिए सेंटेंसेस क्या होता है। सेंटेंसेस होता है मोरलिटी से भरा हुआ, नैतिकता से भरी हुई कोई बात करना। आगे ये देखिए पीथी क्या होता है भाई। पीथी होता है कि आप किसी भी तरीके के बात को, किसी भी तरीके के बात को आराम से एकदम स्पष्ट शब्दों में कहें, लेकिन उस बात में गंभीरता हो, सामने वाले को सुन के लगे नहीं बहुत नॉलेजेबल बात था, कम शब्दों का ही इन्होंने प्रयोग किया लेकिन बहुत स्पष्ट भाषा में ये सारी बात बता गए, ठीक है। अब ये देखिए, ये देखिए स्टैचू समझ रहे हैं, इसमें ये देखिए स्टैचू है, स्टैचुएस्क। स्टैचुएस्क क्या होता है? तो ये होता है एक ऐसा चीज़ जैसे आप किसी भी महिला का या व्यक्ति का, ठीक है, इसमें मेल फीमेल दोनों इंक्लूड होते हैं, इसमें मेल फीमेल दोनों इंक्लूड होते हैं, ठीक है। उसका जो बड़ा सा मूर्ति बनता है या उस टाइप का कोई भी व्यक्ति हो, माने लंबा हो, थोड़ा सा कद काठी में स्ट्रांग दिखाई पड़े, उसको हम लोग कहते हैं स्टैचुएस्क, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा option number D, statuesque. Next अगला है अ टेम्पररी पुलिस। अब देखिए टेम्पररी पुलिस फोर्स क्या होता है। जैसे इलेक्शन होता है तो आप में से ऐसे व्यक्ति जिन्होंने कभी ना कभी वोट कास्ट किया हो, वोट डाला हो, उनको पता होगा, ठीक है। पोलिंग बूथ पे देखते हैं टेम्पररी कुछ पुलिस वाले आ जाते हैं, ठीक है, बट वो परमानेंट वहाँ काम नहीं करते, तो ऐसे पुलिस को हम लोग कहते हैं टेम्पररी पुलिस फोर्स। अब ये सोल क्या होता है? सोल होता है मछलियों का जो ग्रुप होता है, ग्रुप ऑफ फिश। क्रूड क्या होता है भाई? तो कच्चा।
क्रूड ऑयल कच्चा। ये देखिए टूम क्या होता है, अब टूम में आपको दिक्कत होगा, पॉसी में आपको दिक्कत होगा। पॉसी होता है टेम्पररी पुलिस, पॉसी होता है टेम्पररी पुलिस। अब ये टूम क्या होता है, तो आप कहीं कहीं पे सीन देखते हैं कि कहीं कोई कोचिंग का प्रचार होता है तो ऐसे हाथ रखे हुए हैं, पीछे ऐसे बहुत सारा बुक आपको दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। तो ऐसे बुक का जो कलेक्शन होता है, बड़े बड़े मोटे मोटे आकर्षक सुंदर से बुक के जो फोटो होते हैं या जो बुक्स होते हैं उनको हम लोग कहते हैं टोम। क्या कहते हैं? टोम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, तो इसका आंसर क्या बनेगा? इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। आगे चलते हैं कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। आस्क और बेग फॉर समथिंग अर्नेस्टली और हम्बली, मतलब विनम्रता के साथ कोई चीज़ मांगना, विनम्रता के साथ मांगना। चलिए, बिक्वित क्या होता है? वसीयत। बिक्वित क्या होता है? वसीयत, मतलब एक ऐसा एग्रीमेंट पेपर जिसमें ये लिखा हो कि मेरे मरने के बाद मेरी जो प्रॉपर्टी है वो किसकी होगी, ठीक है, किसके नाम से ट्रांसफर होगी, इसको कहते हैं बिक्वित। अकॉर्ड, सहमति। बेस्टो का मतलब होता है देना, प्रोवाइड कराना, उपलब्ध कराना। सप्लिकेट क्या होता है? सप्लिकेट होता है या तो बेग, या तो आप मांगिए या रिक्वेस्ट कीजिए, ठीक है। तो रिक्वेस्ट के साथ मांगना ये होता है सप्लिकेट। तो आंसर क्या बनेगा? Option number D. नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन क्या है? प्रेज हाईली इन स्पीच और राइटिंग, किसी की प्रशंसा करना स्पीच में, भाषण में या राइटिंग में। चाइड का मतलब क्या होता है? डांटना। चाइड का मीनिंग क्या होता है? डांटना, ठीक है। चेस्टाइज क्या होता है? चेस्टाइज होता है किसी की गलती पर उसकी निंदा करना, आलोचना करना, डांटना, फटकारना, चेस्टाइज। यूलोगाइज क्या होता है? प्रशंसा करना। रिप्रिमांड क्या होता है? डांटना। तो रिप्रिमांड और स्कॉल्ड क्या है? Reprimand, scold, chide, rebuke, reprimand, ये सब के सब क्या है? एक दूसरे के synonyms है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। Become liquid typically during decomposition, मतलब आप यदि किसी चीज़ को डिकम्पोज कर रहे हैं तो डिकम्पोज करते समय वो चीज़ जो है लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, लिक्विड बन जाए, ठीक है। अब ये देखिए डिलिक्विस, डिलिक्विस क्या होता है? किसी चीज़ का लिक्विड फॉर्म में ट्रांसफ़र हो जाना, ठीक है, किसी चीज़ का लिक्विड फॉर्म में ट्रांसफ़र हो जाना, कब? जब उसको डिकम्पोज किया जाए, ठीक है। ये देखिए कोहियर क्या होता है? कोहियर क्या होता है भाई? एक साथ हो जाना। कोहियर क्या होता है? यूनाइट होना, एक साथ हो जाना, ठीक है, किसी भी चीज़ का, चाहे वो लिविंग हो, नॉन लिविंग हो, व्यक्ति हो, कुछ भी हो। पेट्रीफाई क्या होता है? पेट्रीफाई माने टेरिफाई, टेरिफाई या टेररिफाई माने किसी को भयभीत करना, डराना, ये होता है पेट्रीफाई। ये अनिल, ये अनिल क्या होता है भाई?
किसी चीज़ को गर्म करना, किसी चीज़ को गर्म करना और गर्म हो जाने के बाद उसको धीरे धीरे ठंडा करना, गर्म हो जाने के बाद उसको धीरे धीरे ठंडा करना, ठीक है। जैसे ग्लास का जो रॉड होता था, ठीक है, यह ग्लास का जो बार होता था, तो आप यदि कभी लैब में गए होंगे प्लस वन प्लस टू में या कभी भी स्कूल कॉलेज में कहीं भी यदि लैब में गए होंगे, तो मान लीजिए कि ये ग्लास का बार है और इसको 90 डिग्री पे बेंड करना है, तो क्या करते हैं, जहाँ से बेंड करना है वहाँ पे हम लोग इसको पहले गर्म करते हैं, हीट करते हैं और फिर धीरे धीरे इसको बेंड कर देते हैं और जैसे ही ये 90 पे बेंड हो जाता है फिर इसको वैसे ही हम लोग छोड़ देते हैं। इसको तुरंत से पानी में नहीं डाल देते हैं, धीरे धीरे ऐसे ही इसको छोड़ देते हैं, धीरे धीरे ये ठंडा हो जाएगा। इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं अनील, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़े, return of someone to his own country, अपने वतन को, अपने देश को वापस जाना, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं रिपाट्रिएशन। इसको क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं रिपाट्रिएशन, ठीक है। अब देखिए माइग्रेट मतलब विस्थापित होना, एक जगह से दूसरे जगह जाना। अब ये देखिए ये ई माइग्रेट और ये एमिग्रेट, ठीक है, इन दोनों में आपको काफ़ी कंफ्यूजन रहता है, दोनों में क्या डिफरेंस है इसको समझिए। जैसे मान लीजिए कोई इंसान केरला का रहने वाला है, कहाँ का, केरला का रहने वाला है, दिल्ली का है, कोलकाता का है, गुजरात का है, ठीक है। तो मान लीजिए कि कोई गुजरात का रहने वाला है और वो किसी कारण से, चाहे जॉब का रीज़न हो या कोई और भी रीज़न हो, उस रीज़न से गुजरात के बाहर रह रहा हो, कहाँ पे, गुजरात के बाहर रह रहा हो, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, इमिग्रेंट कहेंगे। क्या कहेंगे, इमिग्रेंट कहेंगे, ठीक है। लेकिन यदि कोई व्यक्ति गुजरात का है तो जाहिर सी बात है कि वो इंडिया का है, बट वो इंडिया में कहीं भी नहीं रह रहा हो, इंडिया में कहीं भी नहीं रह रहा हो और अपना देश छोड़ के हमेशा हमेशा के लिए किसी दूसरे देश में जाके शिफ्ट कर जाए, भाई हमको इस देश में नहीं रहना, देश में ही नहीं रहना, इस देश से बाहर रहना है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं इमिग्रेट। बात समझ में आई? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, वतन को वापस होना, वतन वापसी, आ अब लौट चले। A person was appointed to settle a dispute between two parties. दो पार्टी में, दो लोगों में जो विवाद हो, झगड़ा हो, उसको सुलह करने के लिए, समाप्त करने के लिए जिस व्यक्ति की नियुक्ति की जाती है। ये देखिए ओमनी, ओमनी का मतलब होता है एवरी, सर्व ऑल। सेंट का मतलब क्या होता है, इसेंट का मतलब होता है नॉलेज। तो एक ऐसा व्यक्ति जिसको सभी चीज़ का नॉलेज हो, knowledge of everything, knowledge of all the things, ठीक है, ओमिनिसेंट। कार्टो क्या होता है, कार्टो का मतलब होता है मैप, कार्टो का मतलब होता है मैप, ग्राफर का मतलब बनाने वाला, तो कार्टोग्राफर जो मैप बनाता है। आर्बिट्रेटर मध्यस्थ। नार्सिसिस्ट क्या होता है, एक ऐसा व्यक्ति, नार्सिसिस्ट एक ऐसा व्यक्ति जो खुद से प्रेम करता है, जिसको खुद से मतलब होता है, बाकी दूसरे से कोई मतलब नहीं। जैसे एक फैमिली में मान लीजिए चार लोग हैं तो एक ऐसा व्यक्ति है जो नार्सिसिस्ट है, तो वो अपना खाया पिया कुछ भी किया चलता रहा, बाकी लोग खाएंगे पिएंगे नहीं होगा उनका कि होगा, इससे उसको कोई मतलब नहीं, उसका काम होना चाहिए बस, स्वार्थी, नार्सिसिस्ट, ठीक है। Next, showing a lack of courage और कॉन्फिडेंस, एक ऐसा व्यक्ति जिसमें करेज या कॉन्फिडेंस नहीं हो। ये टेनेसियस, टेनेसियस क्या होता है? मजबूत, जिद्दी, हठी। टिमिड, डरपोक। इंडोमिटेबल, इंडोमिटेबल क्या होता है? इनविंसिबल, अपराजेय, जिसको जीता नहीं जा सकता, हराया नहीं जा सकता। ये गट्सी क्या होता है भाई? जो बहुत इरादे से मजबूत हो, शरीर से मजबूत हो, ब्रेव, एक प्रकार से इसको कह सकते हैं ब्रेव, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा टिमिड। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। A group of people leading the way in a new development और आइडियाज, मतलब क्वेश्चन कर रहा है कि एक ऐसे लोगों का समूह जो इस बात को समर्थन करते हो, जै-, जैसे कुछ भी नया करना हो तो नया करने वाले, या कुछ भी नया काम करना है, नया विचारधारा लाना है, नया नियम कानून लाना है, ठीक है, या नई चीज़ों को लागू करना है, उसको फॉलो करने वाले, उसको प्रमोट करने वाले लोगों का ग्रुप, ठीक है। ये देखिए साइकोफेंट, मतलब ख्यालों में खोया रहने वाला, फैंसी, ठीक है। तो ये हो गए जीलट। जीलट क्या होता है? जील होता है जिद्दी, हठी, ठीक है। ये स्टूज, ये स्टूज क्या होता है भाई? कठपुतली। जैसे रसिया चाहता है कि यूक्रेन में एक कठपुतली सरकार उसकी हो, ठीक है, जैसे सिराजुद्दौला गुलाम वंश का संस्थापक, ठीक है, तो वो अंग्रेजों का क्या था? स्टूज था। ये देखिए वैनगार्ड क्या होता है? वैनगार्ड क्या होता है भाई? तो वैनगार्ड होता है अग्रदूत, ठीक है, फोर टेलर, फोर रनर, किसी काम को करने वाले, आगे आगे उसको लेकर चलने वाले लोग, उसके सपोर्टर, नई विचारधारा के, नई चीज़ों के, इसको कहते हैं वैनगार्ड। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आगे कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। देखिए और नया क्वेश्चन हमारा क्या है, तो अगला क्वेश्चन है a person who boast of one's achievement, एक ऐसा व्यक्ति जो अपने अचीवमेंट की तारीफ करता रहता हो। म्यूट मतलब शांत, पोलाइट विनम्र, हम्बल ये भी विनम्र, ईगोटिस्ट ये कैसा होता है? ईगोटिस्ट होता है, नार्सिसिस्ट टाइप का, स्वार्थी टाइप का। अगला क्वेश्चन है हैविंग अ लिमिटेड और नैरो आउटलुक और स्कोप, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसका जो माइंडसेट है वो संकीर्ण हो, नैरो माइंडेड पर्सन हो, संकीर्ण विचारधारा का, संकुचित विचारधारा का व्यक्ति। यहाँ पे आइए इंडल्जेंट। इंडल्जेंट क्या होता है भाई? तो किसी के मदद के लिए पहले से तैयार रहने वाला व्यक्ति, ठीक है, परोपकारी, या इसको कहते हैं, अ, वॉलंटियर टाइप का लोग, ठीक है। ये देखिए ईगोटिस्टिकल, ये ईगोटिस्ट अभी यहाँ पे हम लोग पढ़े थे, यही है। पैरोकियल क्या होता है भाई? लोकल, ग्रामीण, क्षेत्रीय। तो जो क्षेत्रीय लोग होते हैं उनकी सोच कैसी होती है? थोड़ी सी संकुचित होती है। लिबरल, उदार।
ठीक है, तो इंडल्जेंट और लिबरल ये दोनों एक दूसरे के synonyms हैं, हमेशा दूसरे के काम के लिए तैयार रहते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे चलते हैं और अब हम लोगों का ये जो स्लाइड है यहाँ पे समाप्त होता है। तो आज के अपने इस वोकैब के थर्ड पार्ट को हम लोग यहीं पे कंक्लूड करते हैं, यहीं पे हम लोग समाप्त करते हैं, यहीं पे फिनिश करते हैं। ठीक है, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।